नमस्कार दोस्तों, welcome to hit TV. सरकार की मदद से शुरू करें business, आसानी से मिलेगा 50 लाख तक का loan, 25 फीसदी subsidy भी। अगर आप अपना business शुरू करना चाहते हैं, लेकिन अगर आप पैसों की कमी के कारण शुरू नहीं कर पा रहे हैं, तो सरकार की प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम योजना आपका सपना पूरा कर सकती है। इस योजना के जरिए आप मैन्युफैक्चरिंग business के लिए 50 लाख रुपए तक और सर्विस सेक्टर business का ये लिए 20 लाख रुपए तक का loan प्राप्त कर सकते, वो भी बेहद कम ब्याज पर। इसके लिए आठवीं पास युवा भी आवेदन कर सकते हैं। केंद्र सरकार इस बात का प्रयास कर रही है, साल 2024 तक भारतीय अर्थव्यवस्था का आकार 5 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंचाया जाएगा। इस सपने को जाकर करने के लिए सबसे जरूरी है कि छोटे व मजोल स्तर के कारोबार की बढ़ाई जाए। छोटे उद्यमियों को खुद का कारोबार शुरू करने के लिए प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम के तहत प्रोत्साहित किया जा रहा है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम loan योजना क्या है, इससे आपको कितना loan मिल सकता है, इसके लिए आवेदन कैसा करें और क्या आवश्यक योग्यता है। अगर आप भी अपना business स्टार्ट करना चाहते हैं तो सरकार की मदद से आप बड़ा सेटअप डाल सकते हैं। इसके लिए केंद्र सरकार आपको 50 लाख तक का loan भी मुहैया करा रही है। ऐसे में अगर आप भी बेहद कम खर्च में खुद का उद्यम शुरू करना चाहते हैं तो केंद्र सरकार आपको loan लेने से लेकर subsidy तक का लाभ दे सकते हैं। आज हम आपको इस वीडियो में इस स्कीम के बारे में पूरी जानकारी देंगे। केंद्र सरकार ने 1 जून 2022 से प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम के तहत मैन्युफैक्चरिंग यूनिट और प्रोजेक्ट के लिए कर्ज की सीमा 25 लाख रुपयों से बढ़ाकर 50 लाख रुपयों कर दी है। इसी तरह सेवा क्षेत्र से जुड़े कार्यों के लिए ऋण की सीमा 10 लाख से बढ़ाकर 20 लाख की गई है। प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम योजना का पूर्ण रूप है प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम। यह एक सरकारी ऋण योजना है जो ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में युवाओं को अपना व्यवसाय स्थापित करने में मदद कर सकती है, खासकर ऐसे कुशल लोगों और कारीगरों को जो पूंजी के अभाव में अपना व्यवसाय शुरू नहीं कर पा रहे हैं, उन्हें इसके लिए सस्ता कर्ज दिया जाता है। इस योजना के माध्यम से आप निर्माण इकाई परियोजना के लिए 50 लाख रुपए तक का ऋण प्राप्त कर सकते हैं। सर्विस सेक्टर से जुड़े business के लिए 20 लाख रुपए तक का loan दिया जा सकता है। सरकार ने पीएमईजीपी को साल 2025 से लेकर 26 तक बढ़ा दिया गया है। पीएमईजीपी का लक्ष्य देश भर के युवाओं को गैर कृषि क्षेत्रों में सूक्ष्म उपक्रमों की स्थापना के जरिए रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना है।
सरकार 15 से 35 प्रतिशत हिस्सा देती है। प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम योजना के loan में आपको अपने व्यवसाय की लागत के केवल 10 प्रतिशत स्वयं जमा करना होता है। महिला और आरक्षित श्रेणी के आवेदकों को केवल 5 प्रतिशत ही जमा करना होगा। इसके बाद आपकी पात्रता के आधार पर सरकार 15 से 35 प्रतिशत का हिस्सा देती है। शेष भाग बैंक से ऋण के रूप में उपलब्ध है। आपको इसे एक निर्धारित समय के भीतर किश्तों में चुकाना होगा। सरकार से कर्ज चुकाने में इस तरह मिलती है मदद। सामान्य श्रेणी के आवेदक इस loan के लिए पिछड़े वर्ग विशेष श्रेणी के आवेदक महिला, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक, शारीरिक रूप से विकलांग, पूर्व सैनिक, पहाड़ी और सीमावर्ती क्षेत्रों के निवासी आदि आवेदन कर सकते हैं। इस योजना के तहत शहरी क्षेत्र के सामान्य आवेदकों के लिए 15 प्रतिशत, ग्रामीण क्षेत्र के सामान्य आवेदकों को 25 प्रतिशत, शहरी क्षेत्र के पिछड़े आवेदकों के लिए 25 प्रतिशत, ग्रामीण क्षेत्र के पिछड़े आवेदकों के लिए भी 35 प्रतिशत तक हिस्सा देती है। 18 वर्ष से अधिक आयु का कोई भी भारतीय नागरिक loan के लिए आवेदन कर सकता है। loan योजना का लाभ एक परिवार का एक ही व्यक्ति उठा सकता है। हालांकि एक परिवार में केवल पति और पत्नी शामिल होंगे, ना माता पिता ना बेटे बेटियां। 10 लाख रुपए से ऊपर की उत्पादन इकाई स्थापित करने के लिए आवेदक का 8वीं कक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। उत्पादन इकाई जिसमें माल का निर्माण होता है। 5 लाख रुपए से ऊपर का business सर्विस यूनिट लगाने के लिए भी 8वीं पास होना जरूरी है, जिसमें केवल क्रय विक्रय से संबंधित कार्य या अन्य कोई उपाय होगा। इस योजना की समय सीमा बढ़ाने के साथ इसमें कुछ और संशोधन भी किया गए हैं। इसके तहत मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के लिए अधिकतम परियोजना लागत को मौजूदा 25 लाख रुपयों से बढ़ाकर 50 लाख रुपयों किया गया है। वही सर्विस यूनिट के लिए इस 10 लाख रुपए से बढ़ाकर 20 लाख रुपए किया गया है। ऋण ब्याज दर और चुकौती अवधि। पीएमईजीपी loan भी business loan की तरह होगा, बस सरकार की तरफ से subsidy मिलने से loan की कुल रकम कम हो जाएगी। इससे आपकी किस्तों कम पैसों की बनती है। business loan की ब्याज दर उस बैंक या वित्तीय संस्थानों को नियमों के अनुसार होगी जहां से आपका loan मंजूर किया जाएगा। वे आमतौर पर प्रति वर्ष 11 से 12 प्रतिशत से शुरू होते हैं।
प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम आवेदन करने की प्रक्रिया। समाचार पत्रों, रेडियो या अन्य मीडिया के माध्यम से केवीआईसी, केवीआईबी और डीआईसी केंद्र जिला स्तर पर विज्ञापन देते हैं और पीएमईजीपी ऋण के लिए परियोजना प्रस्ताव मांगते हैं। विज्ञापन के मुताबिक आप पीएमईजीपी प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम पोर्टल पर आवेदन कर सकते हैं।